नमस्कार दोस्तों। बाबा सिद्दीकी की हत्या के बाद लॉरेंस बिश्नोई का नाम मीडिया में आजकल पूरी तरह से छाया हुआ है। अहमदाबाद की साबरमती जेल में बंद लॉरेंस बिश्नोई जेल के अंदर से ही अपनी गैंग को न सिर्फ़ ऑपरेट कर रहा है, बल्कि उसको बढ़ाने में भी लगा हुआ है। मुंबई पुलिस लॉरेंस बिश्नोई की कस्टडी लेने के लिए गई तो उसे गृह मंत्रालय के एक ऑर्डर की वजह से मना कर दिया। गृह मंत्रालय ने एक ऑर्डर पास कर रखा है, जिसकी वजह से लॉरेंस बिश्नोई को साबरमती जेल से बाहर लेकर नहीं जाया जा सकता। सोशल मीडिया पर इस तरह की खबरें चल रही हैं कि लॉरेंस बिश्नोई को इंटरनेशनल बनाने में भारत सरकार का हाथ है। अगर ये सच है तो आने वाले समय में भारत सरकार को और देश की जनता को इसके साइड इफ़ेक्ट देखने को ज़रूर मिलेंगे। सरकार को कम और देश की जनता को ज़्यादा भुगतना पड़ेगा, क्योंकि राजनेता अपने फ़ायदे के लिए छोटे से गुंडे को नेशनल और इंटरनेशनल लेवल का बनाते हैं और बाद में वही उनके पिछवाड़े में हाथ देता है। लॉरेंस सलमान खान के पीछे पड़ा हुआ है और उसे खत्म करना ही उसका अंतिम लक्ष्य है। लेकिन लॉरेंस सलमान खान को क्यों मारना चाहता है, इसके पीछे की पूरी कहानी क्या है? सलमान खान ने काले हिरन का शिकार किया था, जिसकी वजह से Lawrence Bishnoi Salman Khan के पीछे पड़ा हुआ है, ये तो सबको पता है। लेकिन काफ़ी लोगों को इस पूरी कहानी के बारे में नहीं पता होगा। काले हिरन का शिकार करते समय सलमान खान अकेला नहीं था, बल्कि उसके साथ में तैमूर का अब्बा सैफ अली खान, तब्बू, नीलम और सोनाली बेंद्रे भी थी।
बात तो सही है।
फिर अकेले भोले भाले सलमान खान को ही टारगेट क्यों किया जा रहा है? इस सब के पीछे की वजह क्या है? जो लोग इस कहानी को जानते हैं वो वीडियो को यहीं पर छोड़ सकते हैं और जिन्हें ये कहानी नहीं पता वो वीडियो को आगे कंटिन्यू कर लो। ये कहानी शुरू हुई थी साल 1999 में, जब लॉरेंस बिश्नोई पाँच साल का था। उस समय फ़िल्म हम साथ साथ है की शूटिंग राजस्थान के जोधपुर में हो रही थी। ये मामला सितंबर अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे का है। सलमान खान बाकी कलाकारों के साथ में जोधपुर के घोड़ा फार्म हाउस और भवात गाँव में 27-28 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे की रात को शिकार खेलने गया। उस रात चुलमान और बाकी कलाकारों पर काले हिरण के शिकार करने का आरोप लगा। इसके बाद 1 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को कांकाणी गाँव में दो काले हिरण के शिकार का भी आरोप लगा। शिकार करते हुए कांकाणी गाँव के लोगों ने खुद देखा। उसके बाद चुलमान दद्दू और बाकी कलाकारों पर केस दर्ज हुआ। टोटल चार केस दर्ज हुए। मथानिया और भवात गाँव में दो चिंकारा मारने के दो अलग अलग केस दर्ज हुए। कांकाणी में काले हिरण के शिकार का मामला दर्ज हुआ, जिसमें साल 2018 में चुलमान खान को दोषी करार दिया था। चौथा मामला लाइसेंस खत्म होने के बाद राइफल रखने का, यानी आर्म्स एक्ट के तहत दर्ज हुआ। 12 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को पहली बार सलमान खान को इस मामले में गिरफ़्तार किया गया। पाँच दिन जेल में रहा और 17 अक्टूबर उन्नीस को जमानत पर बाहर आ गया। गवाहों ने कोर्ट में बताया कि कोंकणी गाँव में चुलमान खान को शिकार खेलते हुए देखा गया था। लोगों ने गोली की आवाज़ सुनी तो मौके पर गए। वहीं पर चुलमान जीप में सैफ अली खान, नीलम, सोनाली बेंद्रे और तब्बू के साथ में बैठा हुआ था। चुलमान के हाथ में हथियार था। इन लोगों ने जब गाँव वालों को देखा तो मरे हुए हिरण को वहीं पर छोड़कर भाग गए। अदालत में इन सभी पर केस दर्ज हुआ था। उन्नीस सौ अट्ठानवे से साल 2018 तक इस केस में बहुत सारे टर्न एंड ट्विस्ट आए। मामले के कई गवाह जैसे जोगाराम, वो अपने बयान से पलट गए। जोगाराम ने कहा कि इतने साल के बाद उसे कुछ भी याद नहीं है, इसलिए अब वो इस केस में गवाह नहीं बना रहना चाहता। बाद में कुछ खबरें आई कि गवाहों को चुलमान खान की तरफ़ से डराया धमकाया गया था, जिसकी वजह से गरीब गाँव वाले अपने बयान से पलट गए थे। पाँच अप्रैल 2018 को काले हिरण मामले में चुलमान खान को दोषी करार दिया गया और पाँच साल की सजा सुनाई। इसके बाद उसे जोधपुर सेंट्रल जेल भेज दिया गया। बाकी के तीन मामलों में ये बरी हो गया था। जेल जाने के दो दिन बाद यानी सात अप्रैल को ही चुलमान को पचास हज़ार रुपए के मुचलके पर जमानत दे दी गई। लेकिन सैफ अली खान, नीलम, सोनाली बेंद्रे और तब्बू को इस मामले से बरी कर दिया गया था। इसी वजह से Lawrence Bishnoi Salman Khan को टारगेट कर रहा है कि असली गुनहगार यही था। बाकी कलाकारों को कोर्ट ने बरी कर दिया था। अब बात करते हैं बिश्नोई समाज की कि एक हिरण को मारने को वो इतना ज़्यादा सीरियस क्यों ले रहे हैं। बिश्नोई समाज सिर्फ़ काले हिरण और चिंकारा की रक्षा के लिए ही नहीं जाना जाता, बल्कि बिश्नोई समाज शिकारी और लकड़हारों से जंगली जीव जंतुओं और जंगलों की रक्षा के लिए भी जाना जाता है। बिश्नोई समाज के लिए ये रिश्ता साढ़े पाँच सौ साल से भी ज़्यादा पुराना है। बिश्नोई समाज की स्थापना हुई थी पंद्रहवीं शताब्दी के आसपास। स्थापना करने वाले गुरु थे जम्भेश्वर, जिन्हें जाम्बाजी के नाम से भी जाना जाता है। बिश्नोई लोक कथाओं में माना जाता है कि बिश्नोई समाज के पहले गुरु जम्भेश्वर उर्फ़ जाम्बाजी ने अपने फॉलोअर्स को काले हिरण को अपना अवतार मानकर उसका सम्मान और रक्षा करने का आदेश दिया था। यानी बिश्नोई समाज में माना जाता है कि उनके गुरु काले हिरण के रूप में पुनर्जन्म लेते हैं। उन्होंने टोटल उनतीस सिद्धांतों को मानने का आदेश दिया था। इन्हीं उनतीस सिद्धांतों में से एक सिद्धांत है पेड़, पक्षी और जानवरों की सुरक्षा करना, उनकी रक्षा करना। बिश्नोई समाज काले हिरण को ठीक अपने बच्चों की तरह पालता है और कहा जाता है कि जो काले हिरण के बच्चे अपने ग्रुप से अलग हो जाते हैं, उन्हें महिलाएँ अपने बच्चों की तरह दूध पिलाती हैं। बिश्नोई समाज का इतिहास बहुत बड़ा है। इन्हें जानवर और पेड़ पौधों को बचाने के लिए इन लोगों ने अपनी जान तक कुर्बान की है। साल 1730 में जोधपुर के खेजड़ी गाँव में पेड़ों को काटने से बचाने के लिए बिश्नोई समाज के तीन सौ बासठ लोगों की निर्मम तरीके से हत्या कर दी गई थी। ये नरसंहार जोधपुर के महाराजा, उस समय के महाराजा अभय सिंह के आदेश पर हुआ था। दरअसल महाराज अभय सिंह के सैनिकों को नया महल बनाने के लिए लकड़ी की ज़रूरत थी तो सैनिक पास के खेजड़ी गाँव के जंगल में लकड़ी काटने के लिए गए। लेकिन अमृता देवी नाम की एक महिला ने इसका विरोध किया और गाँव के लोगों को बुला लिया। अमृता देवी और बाकी लोग पेड़ों को बचाने के लिए पेड़ों से लिपट गए, लेकिन राजा के आदेश के बाद तीन सौ बासठ बिश्नोई लोगों को मार दिया गया।
सत्रह का चिपको आंदोलन इसी घटना से प्रेरित था। ऐसे ही राजस्थान के एक किसान और कार्यकर्ता अनिल बिश्नोई, जिन्होंने दस हज़ार काले हिरन और चिंकाराओं को बचाने का उनको श्रेय दिया जाता है। अनिल बिश्नोई की कई बार जान जाते जाते बची जब शिकारी ने उन पर बंदूक तान दी थी, लेकिन मौके पर उनकी टीम आ जाती जिसकी वजह से उनकी जान बची। बिश्नोई समाज अपने पहले गुरु के आदेश की वजह से काले हिरन की पूजा करता है और काले हिरन को मारना न सिर्फ़ पाप समझता है, बल्कि उसकी रक्षा भी करता है। लॉरेंस बिश्नोई ने इसी आस्था को अपना हथियार बनाया है। लॉरेंस बिश्नोई कोई धर्म का रक्षक, कोई धर्म गुरु या महान इंसान नहीं है। वो एक गुंडा है जो अपनी ताकत को बढ़ाने के लिए लोगों को मार रहा है और सरकार का मोहरा बनकर काम कर रहा है। काफ़ी लोगों का मानना है कि लॉरेंस बिश्नोई एक देशभक्त इंसान है, लेकिन देश की सबसे बड़ी खुफिया एजेंसी एनआईए, उसका कुछ और ही मानना है। एनआईए का मानना है कि लॉरेंस बिश्नोई एक आतंकवादी है, जिसने मुस्लिम आतंकवादी संगठन और खालिस्तानी संगठन से गहरे संबंध बना रखे हैं। एनआईए जिसे आतंकवादी मानता है, वो हीरो आखिर कैसे बन रहा है? इसकी बात हम अगली वीडियो में करेंगे। अभी इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं एक और वीडियो में। जय हिंद, जय राम जी की।